हेलो दोस्तों स्किन को घुरक करने के लिए फेल लवली का ये फेशल हफते में दो तपा कर ले मैं आपको गरंटी देती हूँ ब्यूटी पॉलर का तो आप कभी सोचेंगे भी नहीं इस फेशल को करने के बाद चार चीज़े चाहिए दोस्तों करना क्या है सबसे पहले आपने फेल लवली क्रीम लेनी है ये क्रीम आपको हर मुल्क से हर शेहर से आसानी से मिल जाती है गर पर अवेलेबल होती है तकरीबन सबी के घर में होती है तो आपको परेशानी भी नहीं उठानी पड़ेगी इस फेशल में मैं वो वो चीज़े एट करूंगी न कि आपको आसानी से वो चीज़े मिल जाए और अपनी स्किन को गोरा कर सके है फिर लवली क्रीम एक तो मुझे कटोरी में डाल लेनी है फिर फुल पाउडर या बारिक नहीं करना ठीक है थोड़ा मोटा आपने पीस लेना है और फिर आदा चमच के बरावर में इस क्रीम में एड कर दोंगी चीनी को जी दोस्तों आप सोच रहे होंगे चीनी एड के यही आपके स्किन की मेल को रिमूव करेगा इस किन को गोरा करेग फिर लिवली क्रीम में आदा चमचीरी को मिला कर अच्छे से इन दोनों को मिक्स कर लेना है आपस में अब मजीद स्किन को गोरा करने के लिए दोस्तों इसमें एड करेंगे यह आप जो कैपसूल देख रहे हैं यह बहुत कम रहे गया है फुल डबी मेरे पास यह भरी वेत सकीषब केशन करताль हुआ है और aye अच्छें स्किन को वाइड करता है ब्यूटी वॉटी पोलरर में फैशल में एड करते हैं क्रीम्स में यूस करते हैं इसकेरल्द बहुत जलदी हमें मिलते हैं तो यह कैपसूल हमने इसमें हैं आप लेना है दोस्तों अरक गुला मेरे पास यह अर्के गुलाब है कोई है भे आप लेा है रके गुलाब के बार्के ऐसकी अपने स्किन नाच तुकल शॉब्स पर लगलाए करें इसकिन को फ्रेश रखता है अब हमने इन तमाम चीजों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है अब एक और में आपको इंपोर्टिट चीज बताओं अगर आपके स्किन सेंसिटीव है यह जैसी भी है आप इसमें सिर्फ थोड़ी सी ऐलो वेरा जल मिला लें मेरे पास यह प्लांट का है तो बहुत ही बढ़िया हो जाएगा आदावाफ प्लांट का एलो वेरा जल इसमें एड कर सकते है इसकिन के अबर पोर्ट्स आपके और ओपन है वो भी खाँड़ो जाएंगे कि बहुत ज्यादा वाइट हो जाएगी इस मसाज को कप कप करना है कितनी देर त आईएगा दोस्तों मिक्सिंग बहुत अच्छे से करनी है इस क्रीम को बना कर आपने अपने चेहरे पर मसाज करना है 15 मिनट तक मसाज करना है उसके बाद आदे घंटे के लिए छोड़ देना है अगर रात को करेंगे तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा स्किन की सारे दिन भर कि मेल कुचेल रिमूब हो जाएगे हफते में तीन दफ़ा इस वैशल को आपने करना है तीन दफ़ा रही तो दो दफ़ा तो आपने लाजमी करना है दोस्तों इस मसाज से आप किसकी ना ही डैमीज होगी ना ही आपको कोई साइड इफेक्ट होगा अच्छे से मसाज करते और फिर आदे घंटे के लिए चोड देना है ड्राय होने के लिए पिठंडे पानी से वाश कर ले ना है फेस वाश का इस्तुमाल नहीं करना हुँ आपने तकरीब़न 8 घंटे बाद ही इस्तिमाल करना जब आप ये फेशल करेंगे ठीकए उसके बाद आपने फेस का इस्तिमाल दोस्तों नहीं करना अब मैं आपको लैव रिजेट दिखाने वाली हूँ दोस्तों मैं इसे छोड़ दूँ आदे गेंटे के लिए ये देखिए दोस्तों मेरा हाथ हो गया ड्राइ अब मैं इसे आपको रिमूव करके दिखाऊंगी कोई फिल्टर नहीं कोई मेने मेक अप नहीं किया हुआ औरिजनल जो मुझे रिजेट मिला है आप खुद देखिएगा कितनी गलो कर रही है मेरे स्किन कितनी वाइट हो चुकी है इस तरह भी मैं आपको नहीं बताऊंगी कि एक दम से वाइट हो जाएगी दोस्तों नहीं आपने एक महीने तक हफते में दो से तीन दफा स्पेशल को करना है रिजल्ट आपको जो फार्मूला क्रीम लगाने से मिलता है ना लेकिन उस स्किन डेमिज होती है तो आप जब ये फेशल करेंगे स्किन आपकी डेमिज भी नहीं होगी और गोरी हो जाएगी लोग हैं आप से पूछें के आप एपनी सकिन पर ऐसा क्या लगाया है इसकिन आपकी वाइट हो यह गलो ओर मिलो हो यह है फ्रेश हो जाएगी दोस्तों आपकी स्किन तो फिर कैसी लगा आपको मेरा ये वाला फार्मूला यह में परसनलरी दोस्तों यूज़ करती हूं अगर आपकी शादी करीब है तो आज सही इसे अपलाय करना स्टार्ट करते हैं बच्चे बड़े इस सब इससे इस्तिमाल कर सकते हैं दोस्तों 12 साल की जो लड़कीया होती है न वो भी इसे इस लड़के सब इस्तमाल कर सकते हैं